हेलो दोस्तों नमस्ते आसाथ ही नहीं मुण विश्वास है कि आप मस्त ही होंगे क्योंकि विद्यारती जीवन मस्ति भरा होता है लेकिन हम मस्ति भरे जीवन को जीते जीते क्लाइमिक्स की ओर पहुँच गये हैं जिसमें कि हमें अपना गोल फिक्स करना है अब इस मस्ति भरे जीवन की अगनी परिच्छा है अर्थात अभी हमको अपने भविष को भी मस्ति भरा जीवन बिताने के लिए हमें आज कुछ कठोड लेना होगा ताकि ऐसे ही हम अपना भविष भी मस्ति से जी सकें हमारा जीमन उस पराव पर पहुँझ गया है जैसे कि फुटवाल मैच का आखरी तीम मिनट या क्रिकेट का अंति होवर अर्थात हमें अपने जिन्दगी का मैच जीतना है यह मैच जीत गए तो आगे आने वाली ही खुझी होंगी अता हमें यह मैच किसी वी स्थिती में जीतना ही है और हम इसे जीत जाएंगे यकीन मानिये जीत जाएंगे बस अपना एक लक्ष्य बनाना होगा और उस लक्ष्य को पूरा करने के लिए थोड़ी सी रणीती बनानी होगी अर्थात हम कह सकते हैं कि जरु यूग है अगर आप सोच लिए हैं तो निच्चित उपसे पूरा कर सकते हैं क्योंकि असली कटनाई तो सपने देखने में होती हैं इसे आप देख रहे हैं या देख लिए हैं हम यह बात निच्चित होकर इसलिए कह सकते हैं कि आप सपना देख लिए हैं या अपना लश ब विद्यार्थी से विसेश हैं आप खास हैं क्योंकि आपने सुनने के लिए सोचा इत्मिनान से यहां तक आगे आए इसलिए हम कह सकते हैं कि आपकी मंजिल आपको दिखाई दे रही है चलना तो शुरू करिये खुद बखुद आसान हो जाएंगे सारे कठिन रास्ते और हम वो विद्यार्थी हैं जो मन में ठान ले तो दुनिया का कोई भी लक्षे प्राप्त कर सकते हैं हम इस बात को इस अधार पर कह सकते हैं कि पुरी दुनिया में जो भी खोजा या कोई बड़ा काम हुआ उसे पुरा करने के लिए एक दिन आपके जैसा बिद्यार्थी ही मन में ठाना था कि हमें अपने जीवन में एक काम करना है और वह उसे करना सुरू किया और एक दिन कर लेता है तो वह भी विद्यार्थी और हम भी विद्यार्थी इस परकार हम भी सभी बराबर हैं इसलिए हम भी कह सकते हैं कि हम कर लेंगे आप मेरे साथ जुड़ो हमारे लक्ष अकैडमी वेडन के साथ जुड़ो और अपनी मंजिल को चुनो रास्ता बुनाने में हम हर संभो तत पर होंगे आपके लिए आपके साथ होंगे कोई लश छोटा या बड़ा नहीं होता चाहे आप पुलिस का परिछा दे लिजिए या IAS सम्में मेहनत करने होती है और कोई इतना बड़ा भी नहीं होता कि हम नहीं कर सकते हैं और इतना चोटा भी नहीं होता कि यह हुई पास्त हो जाएंगे हमें पढ़ना तो पढ़ेगा लेकिन एक खास बात यह है कि बस पढ़ना पढ़ेगा थोड़ी सी मेहनत और मन में बिस्वास रखिए आप जरूर कर लेंगे जैसे कि हम जब दस्मी या बरहमी में पढ़ते थे तो यह परिच्छा कितना कटी होता था लोग ही बोलते थे पर उसे पास तो कर लिए इसलिए इस परकार से हम यह परिच्छा भी पास कर लेंगे आप अगर अभी तक सुन रहे हैं अर्थात आपको यह सब सुनकर अच्छा लग रहा है आपके मन में उटसा बन रहा है तो चलिए हम आपको एक प्रेनस पर कहानी सुनाते हैं या एक ऐसी कहानी सुनाते हैं जो आपको उटसा से परिपूर्ण कर देगा बहुत ही मज़ेदार कहानी है निश्चेत रुप से आपको मज़ा आएगा ही आएगा यह कहानी एक साधारन विद्यार्थी की है वह मात्र एक सफल विद्यार्थी है परन्तु उसमें एक खास बात जरूर है कि वो पढ़ता बहुत मन लगा के है कोई लेक हो या कोई भी पुस्तक मल जाए वो उसे पढ़ने में बिल्कुल भी आलस नहीं करता मोटे तौर पर यदि हम कहें तो मात्र यही कहेंगे कि वह एक अच्छा विद्यार्थी है अरे हम भी पदा नहीं क्यों उसकी तारिफ पर तारिफ किये जा रहे हैं पर क्या करें दोस्तों वो है ही ऐसा चलिए ठीक है आईए कहानी शुरू करते हैं उस विद्यार्थी की हमें नाम पता पर उसकी कहानी पता है जरूर जानता हूँ वो अपने स्कूल जीवन में ही अच्छा करने को सोचता था मेरा मतलब एक बड़ी परिच्छा पास करके अपने अपने जीवन में सफल इंसान बना चाहता था और सोचता था कि बड़ा होकर बड़ा आदमी बनना है और अपने माता पिता का नाम रोशन करना है और धेल सारा खुसिया पटूनी है धीरे धीरे उसने स्कूल सिक्षा पुन्न कर लिया और अपने लक्षी को प्राप्त करने के लिए साधन चुटाना भी शुरू किया और एक दिन उसकी मुलाकात एक इनसान से होती है जो उसकी तैयारी करने के लिए पूर्ण रूप से मदद करता है और उसका मार्गदर्शन भी करता है अब यह लड़का पढ़ना सुरू कर देता है और अपनी तैयारियों में जी जान लगा देता है हमें आसा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि वो सफल जरूर होगा क्या आपको उसका नाम पता जानने की इच्छा नहीं हो रही है या फिर मिलने की इदि हो रही है तो हम बिना देरी किये बता ही देते हैं कि वो कौन है तो दोस्तों वो लड़का या वह विद्यार्थी या वह भविसे का सफल व्यक्ति आप हो और जिससे मुलाकात उसकी हुई वो हम है अर्थात लक्ष अकैडमी हमें यह पता नहीं कि आप लड़का है या लड़की और आपका नाम क्या है परन्तों हम यह जरूर जानते हैं कि आप सफल जरूर होंगे और आपने पढ़ाई भी शुरू कर दी है इसलिए कब से इशलिप को सुनना है इस कहानी में रुची ले रहे हैं और आपके मन में एक सफना भी है एक खुबसूरत सी कुर्सी भी आपको दिख रहे है जिसमें आप बैठना चाह रहे है यदि यह सब कुछ सही है तो उठो जागो और ठान लो मन में कि हम कर लेंगे इसलिए कह रहे हैं उठो जागो और संपर्ग करो लक्ष एकैडमी बैठन में आप सफल अवश्य होंगे तो दोस्तों इसी संदेश के साथ कि आप अपने लक्षी को तैक करो और सफलता के लिए परिश्रम करते रहो धन्यवाद आ झाल झाल